Hello everyone, welcome to the channel fusion fun and facts. तो आज हम करने जा रहे हैं vocab सेशन नंबर 23। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वर्ड एम्बुलेटरी से। तो एम्बुलेटरी एक ऐसा वर्ड है जो एडजेक्टिव की तरह बिहेव करता है। इसका मतलब होता है एबल टू वॉक और मूव अराउंड, यानी कि आप चल पाने के काबिल हो जाते हो और मूव करने लगते हो, तो उसी को हम एम्बुलेटरी कहते हैं। तो इसका सिनोनिम भी बनता है एबल टू मूव। एंटोनिम इसका बन जाता है बेड रिडन, यानी कि आप बिस्तर से ही नहीं उठ पा रहे हो। एग्जाम्पल है I will be glad when I get out of this wheelchair and am ambulatory again, यानी कि व्हील चेयर पर बैठा हुआ है, ठीक है, और फिर वो दोबारा से चलने फिरने लग गया है। तो इसके लिए हम इस तरीके से यूज़ करते हैं, आप इमेज देख के पता लगा सकते हो। चलिए बढ़ते हैं हम आगे नेक्स्ट वर्ड की ओर, एनार्की। एनार्की एक तरीके से हम नाउन की तरह यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कि the absence of government a state of lawlessness, यानी कि जब गवर्नमेंट का एब्सेंस होता है और या लॉ नहीं होता उस कंट्री के अंदर, तो वहाँ पे आप फिर एनार्की बोलते हो, एनार्की आ जाती है। सिनोनिम इसका बन जाता है the absence of government. Example है during the revolution the government was overthrown and the country was in a state of anarchy. Revolution के दौरान क्या हुआ, गवर्नमेंट को हटा दिया गया वहाँ से और कंट्री एक एनार्की की स्टेट में आ गई जहाँ पर कोई भी गवर्नमेंट नहीं है। इस तरीके से आप देख सकते हो कि गवर्नमेंट को हटा दिया गया है तो एक एनार्की वाली स्टेट आ गई है। थर्ड वाला आप देख सकते हो ब्रेथ। ब्रेथ यहाँ पे एक तरीके से नाउन की तरह हम यूज कर रहे हैं और ये दो तरीके से हम यूज कर सकते हैं। एक तो मैं आपको इमेज दिखाता हूँ पहले इस तरीके से जो आप लेंथ, हाइट एंड ब्रेथ की जो बात करते हैं। एंड सेकंड वन होता है कि आप किसी चीज़ की विड्थ देख रहे हो कि द विड्थ ऑफ समथिंग, या आप बोल सकते हो कॉम्प्रीहेंसिव क्वालिटी, यानी कि मान के चलिए किसी के पास एक अच्छी खासी नॉलेज है तो उसकी कितनी विड्थ है या ब्रेथ कितनी है, मतलब एक अच्छी खासी नॉलेज आप बोल सकते हो, एक कॉम्प्रीहेंसिव क्वालिटी आप बोल सकते हो। एंटोनिम है इसका नैरोनेस, जो कि बिल्कुल नैरो माइंडेड रहते हैं, उनके लिए हम यूज करते हैं। एग्जाम्पल है the breadth of his knowledge about art is amazing. जो उसकी नॉलेज की जो ब्रेथ है, यानी कि जो आप बोल सकते हो कि कितनी सारी कॉम्प्रीहेंसिव क्वालिटी की जो नॉलेज है उसके पास अबाउट आर्ट इज अमेजिंग, वो अमेजिंग है उसकी। चलिए नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं। फोर्थ वन जो है केंट। केंट एक तरीके से हम नाउन की तरह यूज करते हैं। इसका मतलब है सीक्रेट जार्गन, यानी कि एक सीक्रेट चीज की तरह हम यूज करते हैं। और एक ये स्लैंग भी होता है, लाइक किसी चीज को हम शॉर्ट में बोलने लगते हैं तो स्लैंग बन जाता है वो। और ये ज़्यादातर इनफॉर्मल होता है, इसलिए ज़्यादातर लोगों के द्वारा यूज़ भी नहीं किया जाता, इसको रिकमेंड नहीं किया जाता।
एंटोनिम इसका बन जाता है लेवल या पैरेलल। एंड एग्जाम्पल है the rights of the masons are characterized by their cant, यानी कि जो मैसन्स के राइट्स हैं तो उनको कैरेक्टराइज किया उनके कैंट्स के द्वारा, यानी कि जो सीक्रेट्स हैं, तो एक तरीके से सीक्रेट, जो सीक्रेट लैंग्वेज जो होती है उसके लिए हम यूज कर रहे थे। लाइक किसी पर्सन है, उन्होंने अपनी एक सीक्रेट भाषा बना दी, उसके, उसके थ्रू वे एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं, तो उसको भी हम कैंट बोल देते हैं। लाइक आप देख सकते हो special word used by a particular group of people, या खास बोली जिसको आप बोल सकते हो। चलिए फिफ्थ वन पे आते हैं जो है सर्कमस्क्राइब्ड, एक वर्ब की तरह हम इसको यूज करते हैं। इसका मतलब है किसी चीज़ के लिमिटेड कर दिया आपने, रेस्ट्रिक्टेड या बाउंडनेस वहाँ पे आपको लगा दिया, तो वो सर्कमस्क्राइब हो जाता है। सिनोनिम इसका हो जाता है लिमिटेड इन अ रेंज, एक रेंज में आपने कोई चीज़ लिमिट में कर दी है तो उसको आप बोलते हो। एंटोनिम इसका हो जाता है अनबाउंडेड, यानी कि लिमिटलेस है वो। एग्जाम्पल है the triangle circumscribe the circle. आप इस तरीके से आप देख सकते हो कि जैसे एक ट्राइंगल है वो एक सर्कल के अंदर बना हुआ है, तो अब इससे ज़्यादा ये नहीं जा सकता, लिमिट बना दी गई है। चलिए सिक्स वन पे आते हैं जो है कॉन्जील। कॉन्जील एक वर्ब की तरह हम यूज करते हैं। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को एक सेमी सॉलिड फॉर्म में या सॉलिड फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर देते हो तो उसको आप बोलते हो कॉन्जील। एक वर्ब की तरह हम इसको यूज करते हैं। सिनोनिम इसका बन जाता है टू कोएगुलेट, यानी कि किसी चीज़ का सॉलिडिफिकेशन करना। एंटोनिम हो जाता है इसका टू बिकम फ्लूइड, यानी कि दोबारा से उसको तरल पदार्थ के अंदर, यानी कि फ्लूइड के अंदर कन्वर्ट कर देना। एग्जाम्पल है इसका we waited three hours for gel O to congeal, यानी कि वो तीन घंटे तक वेट किया उन्होंने जेल को जो है जमने तक, यानी कि सॉलिड सॉलिडिफाई होने के लिए, कॉन्जिल होने के लिए, टू कोएगुलेट। इस तरीके से आप देख सकते हो जैसे जेली के शेप के अंदर है तो इसको कोएगुलेट किया गया, कॉन्जिल किया गया, तो इस तरीके से कुछ सेमी सॉलिड फॉर्म के अंदर या सॉलिड फॉर्म के अंदर वो बन जाता है। सेवेंथ वन है डेमागॉग। डेमागॉग इस तरीके से नाउन की तरह यूज करते हैं। इसका मतलब होता है अ पर्सन और leader who appeals to passions और प्रिजुडाइज, यानी कि एक ऐसा पर्सन या लीडर जो एक तरीके से प्रिजुडाइज का मतलब होता है कि एक तरीके से आप आ, गलत वे के अंदर उनसे अपना काम करवा रहे हो कि लीडर की तरह आप कर रहे हो उसके। और एंटोनिम या सिनोनिम इसका हो जाता है काइंडर, एंड एंटोनिम बन जाता है not passionate. Like Hitler is an example of a demagogue. एक हिटलर है जो कि डेमागॉग का एग्जाम्पल है। आप देख सकते हो कितना उन्होंने प्रेजुडाइज करके अपना काम करवाया करवाया जाता था वहाँ पे। तो अ पर्सन और leader who appeals to passions और प्रेजुडाइज, इस तरीके से आप देख सकते हो ये ऐसे पर्सन को हम बोल सकते हैं।
नेक्स्ट है एट्थ वन डिसोनेंस। डिसोनेंस एक तरीके से नाउन की तरह यूज करते हैं, इसका मतलब होता है unrelated and harsh combination of sounds, यानी कि जो कि आपको रिलेट नहीं कर पा रहे उनको, या फिर काफ़ी ज़्यादा हार्श हैं, यानी कि आपको सुनने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है ऐसी साउंड्स जो होते हैं, तो हार्श साउंड जो होते हैं तो उनके लिए हम यूज़ करते हैं डिसोनेंस। और डिस्कॉर्ड भी इसके लिए आप बोल सकते हो सिनोनिम। एंटोनिम इसका हार्मनी, मतलब पीसफुल साउंड, एकदम सुनने में अच्छा लगता है। एग्जाम्पल है dissonance is a part of some contemporary music, मतलब कॉन्टेम्पोरेरी यानी कि जो अब जो म्यूजिक चल रहे हैं तो साथ साथ उनके अब डिसोनेंस भी उसका एक पार्ट बन गया है म्यूजिक के साथ साथ। जैसे कि स्मोकिंग से आप इसको रिलेट कर सकते हो थोड़ा, लाइक स्मोकिंग की तरह आप मान के मान के चलिए ये जो आपकी लेफ्ट साइड में पिक्चर है वो आपका डिसोनेंस साउंड है, तो वहाँ से आप देख सकते हो ये जो साउंड है वो आपको दिमाग को बिल्कुल ख़राब कर रहा है। लेकिन अगर आप एक तरीके से अच्छा साउंड सुन रहे हो तो डोपामाइन रिलीज हो रहा है तो आप एक्साइट हो जाते हो। इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो इसको। नाइन्थ वन है आपके पास ड्यूबियस, जो कि एक एडजेक्टिव एडजेक्टिव की तरह हम यूज़ करते हैं इसको, एंड इसका मतलब होता है डाउटफुल या नॉट क्लियर, यानी कि आप थोड़ा परप्लेक्स हो किसी चीज़ को लेकर, कंफ्यूजिंग वे के अंदर हो, तो आप बोल सकते हो ड्यूबियस। एंड सिनोनिम है डेबिटेबल या क्यूरियर। एंड एंटोनिम इसका बन जाता है डिस्टिंक्ट, डाउटलेस या एश्योर। आपको पता है कि आप उसके अंदर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं है, कॉन्फिडेंट आप बोल सकते हो। एग्जाम्पल है since he had not read the document he was a little dubious about signing his name to it. देखिए काफ़ी सारे हम जैसे एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं या काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वहाँ पर उनकी प्राइवेसीज लिखी रहती है या टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी रहती है, तो उनको बिना देखे हम उनको डाउनलोड कर लेते हैं या बिना देखे उन पर साइन कर देते हैं। तो इसी वे के अंदर यहाँ पर बोला गया कि उसने डॉक्यूमेंट्स को रीड नहीं किया था, तो थोड़ा सा वो कंफ्यूज था, थोड़ा डाउटफुल में था, ड्यूबियस था उस डॉक्यूमेंट पर साइन करने के लिए। इस तरीके से आप बोल सकते हो जो कंफ्यूजिंग माइंड्स होते हैं उनके लिए हम ड्यूबियस एक तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जो कि एक एडजेक्टिव की तरह हम यूज़ करते हैं। टेंथ वन जो आपका वर्ड है वो है एनग्रॉस्ड, जो कि एडजेक्टिव की तरह हम यूज़ करते हैं। इसका मतलब होता है कंप्लीटली ऑक्यूपाइड, यानी कि आप हर चीज़ के अंदर एक तरीके से अवेयर हो, या यानी कि आप ये भी बोल सकते हो कि कंप्लीटली ऑक्यूपाइड का मतलब है कि कोई चीज़ आप अगर कर रहे हो तो इसके अंदर बिल्कुल व्यस्त हो जाना, तो प्री ऑक्यूपाइड जिसको हम बोलते हैं या कंप्लीटली ऑक्यूपाइड जिसको हम बोलते हैं, तो एनग्रॉस उसका मीनिंग देता है। एंड एंटोनिम इसका बन जाता है फ्री माइंडेड, यानी कि इतना ज़्यादा व्यस्त नहीं है, हम फ्री माइंडेड रहते हैं। एग्जाम्पल है the woman was so engrossed in her knitting did not notice her child walk out the door, यानी कि जो वुमन है वो इतनी ज़्यादा व्यस्त हो गई थी, एनग्रॉस्ड हो गई थी। नाइटिंग का मतलब होता है जब आप वूल के जो कपड़े बनाते हैं, तो जब घर पे ही लाइक वूल के जो कपड़े बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं knitting. Did not notice her child walk out, यानी कि उसका उसने ये भी नोटिस, इतनी ज़्यादा व्यस्त हो गई, इतनी ज़्यादा प्री ऑक्यूपाइड हो गई वहाँ पे कि उसने ये भी नहीं देखा कि उसका चाइल्ड डोर से बाहर जा चुका है।
इस तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पे कि कितनी ज़्यादा तरीके से व्यस्त है ये इस बुक को पढ़ने के लिए। तो यहाँ पे इस तरीके से हम बोल सकते हैं प्री ऑक्यूपाइड, कंप्लीटली ऑक्यूपाइड या इनग्रॉस्ड इसका जो मीनिंग है, जो कि एक एडजेक्टिव की तरह हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, सारे वर्ड्स आपको क्लियरली समझ में आ गए होंगे। अगर समझ में आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, share कीजिए एंड सब्सक्राइब करिए इस वीडियो को। Thank you.